हेलो गाइस, आज हम बनाएँगे चना मसाला। चना मसाला मैंने यहाँ पे ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है और रात को मैंने ये चने गला दिए थे सात से आठ घंटे के लिए। सुबह अब मैंने इनको अच्छे से धो के छन्नी में निचोड़ दिया है और इस तरीके से हम इनको हवा धूप में भी ये रख सकते हैं हर दस पाँच मिनट को और इसको हम पंखे के नीचे भी रख सकते हैं और हम इसको कॉटन से अच्छे से पोंछ लेंगे। जब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है लो फ्लेम पे, तब तक हम इनको अच्छे से फ़ैन के नीचे और कॉटन के साफ़ कपड़े में अच्छे से पोंछ लेंगे। इसमें पानी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अगर हम ये ऑयल में डालेंगे तो उच तेल हमारे ऊपर आ सकता है, हमें जलने का ख़तरा बढ़ जाता है। तो इस तरीके से हम ये धीरे धीरे भूनेंगे। गोल्ड अच्छा पकने के लिए बहुत क्रिस्पी बनते हैं और ये बहुत अच्छा स्नैक्स है। रात में, दिन में, सुबह कभी भी खा सकते हैं और इसको हम स्टोर करके भी रख सकते हैं एक महीने के लिए, बीस दिन के लिए। ये इसका कुछ भी नहीं बिगड़ता क्योंकि बहुत अच्छे से ऑयल में फ्राई करके बनाया जाता है और ये सबको बहुत पसंद आता है। चना हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है तो हमें ज़रूर बनाना चाहिए। इस तरीके से मैं आपको निकाल के बता रही हूँ, आप इस तरीके से भी कढ़ाई की साइड से निचोड़ सकते हैं और या अपनी इस तरह की जाली वाली करछल में भी निकाल सकते हैं। इससे पूरा ऑयल नीचे चला जाएगा, ये नीचे आसानी से निकल आएँगे। इसी तरीके से हम सारे चनों को अच्छे से सेक लेंगे दोस्तों और इस तरीके से हम इसको निकाल लेंगे। अब बाकी जो चने मेरे पास बचे उनको भी हम इसी तरीके से सेकेंगे। ये यहाँ पे मैंने मूंगफली ली है, मूंगफली ली है मैंने यहाँ पे एक आधा कप, तो ये मेरी अच्छे से भुन रही हैं। आधा कप में भी थोड़ी कम है। इनको मैं गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भूनूँगी और साथ ही इनसे बहुत अच्छा स्वाद भी आता है और सेहत के लिए भी बहुत अच्छी होती हैं। और हमारा कोई भी स्नैक्स हो हम उसमें डाल देंगे तो और स्वाद बढ़ जाता है। इसी तरीके से हम इसमें मूंगफली ऐड कर देंगे साथ ही। अब हम इसमें डालेंगे चाट मसाला, साथ ही हम इसमें डालेंगे बॉईल किए हुए आलू और कटी हुई बारीक हरी मिर्ची। आलू मैंने यहाँ पे पहले से उबाल के रखा रखा था, जिसको मैंने छोटे छोटे बारीक पीसों में काट लिया है दोस्तों। और साथ ही हम इसमें कटा हुआ प्याज भी डालेंगे। ये आप जब स्टोर करके रखें तो इसमें आप प्याज आलू का उपयोग ना करें, हरी मिर्च का। हरी मिर्च आप सेक के ही इसमें उपयोग कर सकते हैं। और अगर आप ताज़ा खाने को सुबह शाम के लिए बना रहे हैं तब आप इसमें प्याज का उपयोग कर सकते हैं। इसी तरीके से हम इसमें चिली फ्लेक्स और सेंधा नमक, काला नमक ये और नींबू, ये सब हम यहाँ पे नींबू का रस लेंगे, निचोड़ेंगे, मिक्स करेंगे अच्छे से। और भुना हुआ जीरा पाउडर, ये मैंने यहाँ पे नींबू निचोड़ा है और हम यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर ज़रूर डालेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और बहुत ही फ्लेवर बढ़ जाता है। साथ ही हम इसमें अपनी फेवरेट कोई भी नमकीन मिक्स कर सकते हैं, जहाँ तक अगर हम भुजिया करते हैं तो स्वाद और बढ़ जाएगा। जब भी आप स्टोर करके रखें तो इसके साथ आप नमकीन का उपयोग भी कर के रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे भुजिया नमकीन डाली है, साथ ही मैं यहाँ से ज़ीरो वाली भुजिया आती है वो भी इसमें डाल रहे हैं। इसको इंदौरी सेव बोलते वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत।